आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं अंशुमान पांडे एक बार फिर आप सभी लोगों के लिए class twelfth subject English Flamingo book का सेकंड लेसन Lost Spring के सेकंड स्टोरी का सेकंड पार्ट लेकर के आया हूँ। तो सीधा चलिए हम सभी लोग चलते हैं अपने टेक्स्ट के ऊपर line by line word by word का हिंदी में एक्सप्लेनेशन करने के लिए। Second part. Savita, a young girl in a drab pink dress, sits alongside an elderly woman shouldering pieces of glass. Savita, a young girl, Savita एक छोटी लड़की, in a drab pink dress, एक भद्दे गुलाबी रंग के पोशाक पहने हुई, सिट्स बैठती है, alongside an elderly woman means एक बुजुर्ग महिला के बगल में, शोल्डरिंग पीसेस ऑफ ग्लास कांच के टुकड़ों का टुकड़ों को जोड़ती हुई, कांच के टुकड़ों को जोड़ती हुई सविता एक छोटी लड़की जो गुलाबी भद्दे रंग के पोशाक में है, एक बुजुर्ग महिला के बगल में बैठी हुई है। As her hands move mechanically like the tongs of a machine. As her hands, जब उसके हाथ, मूव मैकेनिकली मीन्स यंत्रवत चलते हैं, like the tongs of a machine, machine के चमटों के समान। I wonder, मैं आश्चर्य करती हूँ, if she knows कि क्या वह जानती है, इफ का मतलब होगा कि क्या, she knows वह जानती है, the sanctity of the bangles she helps she help make helps make, जिसे बनाने में, जिन चूड़ियों को बनाने में वह मदद करती है, सहायता करती है। किसकी सहायता करती है? उस बूढ़ी बुजुर्ग महिला की सहायता करती है। क्या वह उन चूड़ियों की पवित्रता को, सैंक्टिटी मीन्स पवित्रता होता है, तो क्या वह उन चूड़ियों की पवित्रता को जानती है जिसे बनाने में वो सहायता करती है। फिर आगे क्या बोलते हैं लेखिका? It symbolizes an Indian woman's suhag, auspiciousness in marriage. It symbolizes, यह प्रतीक है, एन इंडियन वुमन सुहाग, भारतीय महिलाओं के, भारतीय स्त्रियों का के सुहाग का यह प्रतीक है। ऑस्पिशियसनेस इन मैरिज, और विवाह के लिए यह शुभ माना जाता है। It will dawn on her suddenly one day when her head is draped with a red veil. It will dawn, यह प्रातः काल होगा, ऑफ हर Means on her means उसके लिए। It will dawn on her means उसके लिए यह उसके जीवन का सवेरा होगा। सडनली अचानक, वन डे एक दिन, when her head जब उसके सर को is draped means ढक दिया जाएगा, with a red veil means लाल रंग के घूंघट से। अचानक जब उसके सर को लाल रंगों के घूंघट से क्या किया जाएगा, ढक दिया जाएगा। हर हैंड्स डाइड, उसके हाथ रंग दिए जाएँगे या रंगे होंगे, रेड मीन्स लाल रंग में, विथ हेना मीन्स मेहंदी से, मेहंदी के लाल रंग से रंगे होंगे उसके हाथ। And red bangles rolled on to her wrist, और लाल चूड़ियाँ उसके हाथों की कलाइयों के ऊपर क्या होंगी, रोल्ड मीन्स लुढ़केंगी, यानी कि लाल चूड़ियाँ क्या होंगी, उसके हाथों में पहना दी जाएँगी। She will then became sorry become a bride, तब वह एक क्या बन जाएगी, दुल्हन बन जाएगी। Like the old woman means उस बूढ़ी महिला के समान। Like the old woman means उस बूढ़ी महिला के समान, बिसाइड हर मीन्स जिसके, जो उसके बगल में है। Who became one bride, bride अपने तरफ से जोड़ेंगे, who means जो, बिकेम मीन्स बन चुकी थी, वन ब्राइड मीन्स एक दुल्हन, मेनी ईयर्स एगो मीन्स बहुत वर्षों पहले, जो बहुत वर्षों पहले एक दुल्हन बन चुकी थी, उसके बगल में बैठी हुई महिला के समान वह भी एक दिन तब क्या बन जाएगी, एक दुल्हन बन जाएगी। She still has bangles on her wrist, she still has bangles, वह अभी भी, हैज मीन्स रखती है, बैंजल्स मीन्स चूड़ियाँ, ऑन हर रिस्ट मीन्स अपनी कलाई के ऊपर, अपनी कलाई के ऊपर यानी कि अपने हाथों में वह अभी भी चूड़ियाँ पहनती है। But no light in her eyes, लेकिन उसकी आँखों में कोई ज्योति नहीं है। एक वक्त सेर भर खाना नहीं, खाना भी नहीं खाया। ये बात डबल इन्वर्टेड कामा में लिखा हुआ है, मतलब रोमन लिपि में है लेकिन भाषा हिंदी का प्रयोग हुआ है। शी सेज, वो कहती है, in a voice drained of joy, मरे हुए आनंद की आवाज में, यानी कि ऐसा जॉय जो बिल्कुल समाप्त हो चुका है, उस आवाज़ में वो कहती है। She has not enjoyed even one full meal in her entire life. She has not enjoyed, उसने आनंद नहीं लिया है। She has not enjoyed means उसने आनंद नहीं लिया है। Even one meal, one full meal, एक पूरे भोजन का भी, in her entire life means अपने संपूर्ण जीवन पर्यंत में, पूरे जीवन के समय में, जीवन भर में अपने पूरे भोजन का भी एक भी आनंद नहीं पाई है। यानी कि पूरे जीवन भर में जितने बार वो भोजन की है उतनी बार में कभी ऐसा नहीं हुआ है कि उसका पेट पूरी तरह से भर गया और उसको भोजन का पूरा पूरा आनंद मिला हो। That's what she has reaped, वही वही उसने काटा है। वही, that's what means वही, she has reaped उसने काटा है। यानी कैसे लोग फसल काटते हैं, सफलता को प्राप्त करते हैं, तो ये बूढ़ी महिला अपने जीवन में इसी प्रकार के दुख को काटी है, कष्टों को झेली है। हर हस्बैंड उसका पति, एन ओल्ड मैन एक बूढ़ा आदमी, विथ ए फ्लोइंग बियर्ड जिसकी उड़ती हुई दाढ़ियाँ हैं, उसके साथ सेज कहता है, यानी कि उसका पति जो एक बूढ़ा व्यक्ति है और जिसकी दाढ़ियाँ उड़ दाढ़ी उड़ रही है, वो कहता है I know nothing except bangles. I know nothing मैं कुछ भी नहीं जानता, एक्सेप्ट मीन्स के अतिरिक्त, बैंजल्स मीन्स चूड़ियों की, यानी चूड़ियाँ बनाने के अतिरिक्त मैं कुछ भी नहीं जानता। ऑल I have done मैंने जो कुछ भी किया है, is make a house वह एक मकान है। Is make a house एक घर बनाया है। For the family to live in अपने परिवारों को इसमें रहने के लिए। फॉर the family इस परिवार के लिए, टू लिव इन मीन्स इसमें अंदर रहने के लिए। मैंने जो कुछ भी किया है वह एक घर बनाया है जिससे उसका परिवार यानी कि मेरा परिवार घर में रहे। हियरिंग हिम उसे सुनकर, वन वंडर्स, वन मीन्स कोई भी, वंडर्स मीन्स आश्चर्य करता है। If, if means अगर नहीं, if means कि क्या, he has achieved, he has achieved means उसने प्राप्त कर लिया है। व्हाट जो कुछ भी, many have failed in their life time, What means जिसमें मैनी have failed means बहुत सारे लोग have failed means असफल हो चुके हैं। In their life time means अपने पूरे ज़िंदगी भर में, जीवन भर में जिस कार्य को करने के लिए बहुत सारे लोग असफल हो चुके हैं, क्या वह उस चीज़ को प्राप्त कर चुका है? He has a roof over his head उसका अपना एक क्या है? घर है। He has a roof उसके पास एक छत है। ओवर his head means उसके सर के ऊपर। तो देखिए, बहुत सारे चूड़ियाँ बनाने वाले लोग जो फिरोजाबाद में रहते हैं, वो लोग अपने जीवन में क्या नहीं कर पाते। पूरा जीवन भर कमाते हैं, लेकिन एक अपना, अपने परिवार के लिए, अपने खुद के लिए एक घर नहीं बना पाते हैं। लेकिन यह बूढ़ा व्यक्ति जिसके, जिसकी पत्नी के बगल में सविता बैठी हुई है, उसने एक मकान बना लिया है। आगे बढ़ा जाए। The cry, चीख, पुकार, कड़वाहट ऑफ not having money, धन न होने का। टू do anything, कुछ भी कर पाने के लिए, कुछ अलग करने के लिए। टू do anything means कुछ करने के लिए धन का न हो पाना। Except carry on, except means के अतिरिक्त, कैरी ऑन में जारी रखने के लिए, the business of making bangles, चूड़ी बनाने के व्यवसाय को, चूड़ी व्यवसाय चूड़ी बनाने के व्यवसाय को जारी रखने के सिवा कुछ भी दूसरा करने के लिए धन का न हो पाना। Not enough in not even enough to eat, और खाने के लिए भी पर्याप्त न होना। रिंग्स इन एवरी होम, इसकी कड़वाहट, इसकी चीख प्रत्येक घरों में गूंजती है, प्रत्येक घर में गूंजती है। लोग अगर ये सोचते हैं, बच्चे सोच रहे हैं कि कुछ अलग बिजनेस करें, चूड़ी बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन बड़े बुजुर्ग लोग कहेंगे धन कहाँ है, कहाँ से आएगा पैसा। लेकिन उनको अपना बिजनेस जो चूड़ी बनाने का है उसके लिए उसमें ब्रेक नहीं लगेगा, वो कंटिन्यू चलता रहेगा। भले ही घर में भोजन के लिए पर्याप्त धन न हो, भोजन की कमी हो सकती है, लेकिन चूड़ी बनाने का बिजनेस नहीं रुक सकता है।
The young men echo the lament of their elders. The young men means नवयुवक व्यक्ति, इको मीन्स शोर मचाते हैं, राग अलापते हैं। The lament of their elders means अपने बुजुर्गों के, अपने जो बड़े हैं बाबा दादा के विलाप को दोहराते हैं। बुजुर्गों के विलाप को क्या करते हैं? लैमेंट मीन्स विलाप, विलाप को दोहराते हैं, अलापते हैं। Little has moved with time it seems in Firozabad. In Firozabad means Firozabad में, it seems ऐसा प्रतीत होता है, लिटिल मीन्स बहुत कम, नहीं के बराबर, हैज मूव्ड विथ टाइम समय के साथ बदला है। फिर ऐसा प्रतीत होता है कि फिरोजाबाद में समय के साथ बहुत कम परिवर्तन हुआ, यानी कुछ भी नहीं बदला। Years of mind numbing toil have killed all initiative and the ability to dream. Years of mind numbing यानी कि वर्षों की चेतना शून्यता का जो परिश्रम है, have killed means उसने मार डाला है, ऑल इनिशिएटिव मीन्स पहल करने को, and the ability to dream means और स्वप्न देखने की क्षमता को, पहल करने और स्वप्न देखने की क्षमता को क्या किया है? वर्षों की चेतना शून्यता का जो परिश्रम है उसने क्या किया है? पहल करने और स्वप्न देखने की क्षमता को मार दिया है। यानी कि वहाँ लोग न तो किसी दूसरे बिजनेस के बारे में स्वप्न देख सकते हैं, न तो किसी चीज़ के लिए प्रयास कर सकते हैं दूसरा बिजनेस करने के लिए, क्योंकि उनका माइंड चूड़ियों के सिवा, चूड़ी बनाने के सिवा दूसरे दिशा में बिल्कुल काम नहीं करता, शून्य हो जाता है। तो यही वर्षों के परिश्रम की चेतना शून्यता जो है, अब वर्षों का जो परिश्रम क्या है, वर्षों की चेतना शून्यता का परिश्रम, वर्षों से जो ये कार्य किया जा रहा है परिश्रम, वो चूड़ी बनाने का है। तो वही चूड़ी बनाने की वर्षों की जो वर्षों का जो से जो मन लगा हुआ है वह दूसरी तरफ लोगों को नहीं जाने देता है। अगर लोग पहल भी करते हैं, स्वप्न देखने की क्षमता भी करते हैं, तो वह उससे मार दिए जाते हैं, यानी कि उनकी इच्छा का दमन कर दिया जाता।
Why not organize yourself, next paragraph देखिए। Why not organize yourself into a cooperative. Why not क्यों नहीं, your self means तुम सभी स्वयं, ऑर्गेनाइज मीन्स संगठित करते हो, संगठित होते हो। Your self means स्वयं को तुम सभी लोग अपने आप को क्यों नहीं संगठित करते हो। इनटू अ कोऑपरेटिव मीन्स एक सहकारी समिति के रूप में, यानी कि तुम लोग अपने आप को एक सहकारी संगठन के रूप में एकत्रित क्यों नहीं, संयुक्त क्यों नहीं होते हो। I ask a group of young men who have fallen into the vicious circle of middlemen who trapped their fathers and forefathers. I ask मैं पूछती हूँ, a group of young men means एक नवयुवक व्यक्तियों के दल से, समूह से, who have fallen जो पड़ा हुआ है, into the vicious circle means एक ऑफ मिडिल मैन यानी कि मध्यस्थों के बुरे चक्र में। मैं युवा लोगों के एक समूह से पूछती हूँ जो मध्यस्थ लोगों के बुरे चक्र में पड़े हुए हैं, फंसे हुए हैं। Who trapped जिन्होंने फंसाया था, their fathers and forefathers, who trapped their fathers and forefathers जिन्होंने उनके पिता और पूर्वजों को अपने जाल में फंसाया था। इवन if चाहे भले ही, we get organised हम संगठित हो जाएं, we are the ones who will be hauled up by the police. देखिए वी आर द वन तो हम सभी लोग, ones who will be hauled हम लोग क्या होंगे, who will be hauled हम लोग एक भले ही हो जाएं, who will be hauled up by the police तो हम पुलिस के द्वारा घसीटे जाएंगे। हाल्ड अप मीन्स बुरे चक्र में फंसाए जाएंगे, घसीटे जाएंगे, बीटन पीटे जाएंगे, एंड ड्रैग्ड टू जेल और जेल में डाल दिए जाएंगे, फॉर डूइंग समथिंग इलीगल कुछ असंवैधानिक कार्य करने के जुर्म में, कुछ गैर कानूनी कार्य करने के जुर्म में हमें जेल में डाल दिया जाएगा। दे से वे कहते हैं इस बात को, ये बात डबल इन्वर्टेड कामा में थी तो है, तो ये बात वो युवक लोगों का दल कहता है।
There is no leader among them, उनके बीच में कोई उनका नेता नहीं है। No one who could help them see things differently, उनमें कोई ऐसा नहीं है जो उन्हें अलग देखने के लिए चीज़ों में सहायता कर सके, चीज़ों को अलग दृष्टिकोण से देखने में उनकी सहायता कर सके। नो वन, कोई नहीं है, हु कुड हेल्प, जो सहायता कर सके, देम मीन्स उन सभी लोगों की, सी थिंग्स मीन्स चीज़ों को देखने के लिए, डिफरेंटली मीन्स दूसरे नज़रिए से। Their fathers are as tired as they are, उनके पिता भी उतने ही थके थे जितने वे स्वयं थके हैं। They talk endlessly, they talk वे बात करते हैं, इंडलेसली यानी कि अनवरत रूप से लगातार, in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. वो गोल गोल लगातार बात करते हैं, घुमावदार बात करते हैं। दैट मूव्स जो घूमती है, फ्रॉम पावर्टी गरीबी से, यानी कि जो आगे बढ़ती है, फ्रॉम पावर्टी गरीबी से, टू अपाथी मतभेद की तरफ, अपाथी टू ग्रीड और मतभेद से लालच की तरफ, एंड टू इनजस्टिस और लालच से किधर बढ़ती है, अन्याय की तरफ बढ़ती है। हाँ, थोड़ा यहाँ देख लीजिए एक बार फिर से। अपाथी वर्ड का जो है मीनिंग मतभेद होगा, सॉरी मतभेद नहीं, उदासीनता होगा। तो एक बार फिर से समझ लीजिए। They talk endlessly, endlessly means जिसका अंत न हो, यानी कि लगातार जो चलता रहता हो। दे टॉक इंडलेसली मीन्स वे लगातार बोलते रहते हैं। इन ए स्पाइरल एक चक्र के रूप में, यानी कि एक जिस तरह से एक चक्र चलता है उसी तरह से इनकी बात चलती रहती है। दैट मूव्स जो आगे बढ़ती है, फ्रॉम पावर्टी टू अपाथी जो गरीबी से उदासीनता की तरफ आगे बढ़ती है, अपाथी टू ग्रीड और उदासीनता से लालच की ओर, एंड टू इनजस्टिस और लालच से अन्याय की ओर आगे बढ़ती है।
तो वही गरीबी ऐसी चीज़ है जो सभी प्रकार के पाप व्यक्ति से कराती है। कोई व्यक्ति जन्म से चोर नहीं होता, डाकू नहीं होता, लालची नहीं होता, अन्यायी नहीं होता, लेकिन चूँकि गरीबी की वजह से उसे अपने चरित्र को बदलना पड़ता है। जो व्यक्ति अपने चरित्र पर नियंत्रण कर ले जाता है वो व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ही आगे निकल जाता है। लेकिन ये गरीबी जो है आदमी से क्या क्या बुरा कार्य नहीं कराती है, ये लेखिका महोदया अनीस जंग महोदया जी हम सभी लोगों को बताती हैं। आगे देखिए next paragraph. Listening to them, उन्हें सुनकर, I see two distinct world, मैं दो अलग अलग संसार को देखती हूँ। उन्हें सुनकर मुझे दो अलग अलग संसार दिखाई देते हैं। One of the family caught in a web of poverty. पहला क्या है? वन ऑफ द फैमिली यानी कि एक परिवार, काट फंसा हुआ, in a web of poverty गरीबी के जाल में, burdened by the stigma of caste, और जो कि जाति के कलंक से क्या हुआ है, जाति के कलंक के बोझ से दबा हुआ है। इन विच जिसमें दे आर बार्न, उस जाति में जिसमें वे पैदा हुए हैं। द अदर विशियस सर्किल, और जो दूसरा चक्र बुरा चक्र है, the other vicious circle, vicious circle means होता है दूसरा कुचक्र यानी कि बुरा चक्र, ऑफ द साहूकार, साहूकार लोगों का है, द मिडिल मैन बिचौलियों का है, द पुलिस मैन पुलिस वालों का है, द कीपर्स ऑफ लॉ कानून को लागू करने वाले लोगों का बुरा चक्र है, द ब्यूरोक्रेट्स नौकरशाहों का है, एंड द पॉलिटिशियंस और राजनेताओं का बुरा चक्र है। टुगेदर दोनों साथ साथ, they have imposed the baggage on the child that he can not put down. दोनों साथ साथ मिलकर दे हैव इम्पोज्ड वे लाद चुके हैं, द बैगेज मीन्स इस बोझ को, ऑन द चाइल्ड मीन्स इस बच्चे के ऊपर, दैट जिसे ही कैन नॉट पुट डाउन वह नीचे नहीं रख सकता है। ये दोनों बुरे चक्र, पहला बुरा चक्र क्या है? गरीबी का बुरा चक्र और उस जात में पैदा होने का कलंक का जो बोझ है वह, और दूसरा ये बिचौलियों लोगों का साहूकारों का, पुलिस वालों का, कानून को लागू करने वाले लोगों का, नौकरशाहों का और राजनेताओं का बुरा चक्र है। ये दोनों लोग साथ में मिल करके इस बोझ को इस लड़के के ऊपर लाद दिए हैं जिसे वह नीचे नहीं रख सकता है। बिफोर he is aware, इसके पहले कि उसको क्या हो, वह सावधान हो, जागरूक हो। He accepts it as naturally as his father's. इसके पहले कि उसे इसका ज्ञान हो, वह इसको उतने ही स्वाभाविक रूप से अपना लेता है। ही एक्सेप्ट्स, वह अपना लेता है इट इसे as naturally as his father, जैसे उसके पिता ने उसे अपनाया था वैसे ही वह उसे अपना लेता है। कि अगर दूसरी दिशा में उसको कुछ आभास भी होता कि इसको छोड़ दिया जाए, उसके पहले ही वह इसको, उस बिजनेस को अपना लेता है, वैसे ही स्वाभाविक रूप से जैसे उसके पिता ने अपनाया था। To do anything else would mean to dare. To do anything else, कुछ और करने का साहस। टू do anything else, कुछ और करना। Would mean to dare means इसका कुछ और करने का मतलब चुनौती लेना है। And daring is not part of his growing up, और साहस करना, चुनौ-, चुनौती लेना उसके परवरिश में, परवरिश का अंग नहीं है। And daring is not part of his growing up. Is not part means अंग नहीं है, of his growing up means उसके परवरिश का। कुछ भी करने का मतलब क्या है? चुनौती लेना या साहस करना। और साहस करना या चुनौती लेना उसके परवरिश का अंग नहीं है। When I sense a flash, flash of it in Mukesh, जब, when means जब, I sense मुझे आभास होता है, मैं देखती हूँ, ए फ्लैश एक चमक, एक आभा, ऑफ it in Mukesh, इसकी जब मैं मुकेश में एक आभा देखती हूँ। क्या चीज़ का? डेयरिंग का, यानी कि साहस का, चुनौती की आभा देखती हूँ। I am cheered, मैं खुश हो जाती हूँ, प्रफुल्लित हो जाती हूँ। I want to be a motor mechanic, मैं एक मोटर मैकेनिक यानी कि मोटर सुधारने का मैकेनिक बनना चाहता हूँ। ही रिपीट्स, वह दोहराता है। He will go to a garage garage and learn. वह एक गैरेज जाएगा और वह सीखेगा। But the garage is a long way from his home. लेकिन गैरेज जो है उसके घर से बहुत दूर है, ज़्यादा दूरी पर है। I will walk, मैं पैदल जाऊंगा। ही इंसिस्ट, वह जोर देता है। Do you also dream of flying a plane? क्या तुम एक वायुयान भी उड़ाने का स्वप्न देखते हो? Do you also dream of flying a plane? क्या तुम एक वायुयान उड़ाने का भी स्वप्न देखते हो? He is suddenly silent. वो अचानक चुप हो जाता है। नो, नहीं, ही सेज, वह कहता है। स्टारिंग एट द ग्राउंड, जमीन पर घूरते हुए, जमीन की तरफ अपनी दृष्टि को स्थिर करते हुए, घूरते हुए वह कहता है नहीं। In his small murmur there is an embarrassment. उसके हल्की बड़बड़ाहट में एक क्या है, शर्मिंदगी है। That has not yet turned into regret, जो अभी तक पश्चाताप में नहीं बदली है। He is concern sorry he is content to dream of care sorry cars. He is content, वह संतुष्ट है। To dream of cars means कारों का स्वप्न देखने से, वह कारों के स्वप्न देखने से संतुष्ट है। That he sees hurtling down the streets, जिसे वह गलियों में खूब तेजी से आते जाते हुए नीचे देखता है। इन हिज टाउन में अपने कस्बे में, जिसे वह यानी कि कारों को वह अपने कस्बे की गलियों में आते और जाते हुए जल्दी जल्दी देखता है। Few airplanes fly over Firozabad, और फिरोजाबाद के ऊपर से वायुयान तो बहुत कम उड़ते हैं। वायुयान कहीं इक्का दुक्का उड़ते हैं, लेकिन कार हमेशा आती जाती है। तो कार का बिजनेस सीखने से उसको अधिक प्रॉफिट होगा। उसके शहर में है तो मोटर मैकेनिक यदि बन जाएगा तो उसका बिजनेस चल पड़ेगा, रोजी रोटी में बहुत काफ़ी बढ़ोतरी हो जाएगी, बहुत काफ़ी कमाई के विकल्प बन जाएंगे। तो इसलिए वो कार का मोटर मैकेनिक यानी मोटर मैकेनिक बनना उसके लिए अधिक बेस्ट है। उसने अपना जो एम चुना उसका एम बहुत ही अच्छा है। And it is a different business from bangle making.
आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये भी पार्ट सेकंड और लास्ट पार्ट था आपका Lost Spring खोया बसंत, स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड। तो स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड का भी आप लोग अर्थ समझे होंगे कि यानी कि खोया हुआ बचपन, खोए हुए बचपन की कहानियाँ। तो दो कहानियाँ प्रस्तुत की गई इस लेसन में और दोनों ही हृदय स्पर्शी कहानियाँ थी और किस प्रकार से बच्चों का बचपन इस आजीविका कमाने के चक्कर में नष्ट हो रहा है, आप सभी लोग देखे भी और समझे भी। तो हम सभी लोगों को ये बाल मजदूरी पर रोक लगाना होगा। तो इसी के साथ अपनी बात को समाप्त करता हूँ। Thanks a lot, have a nice day all of you for watching this video.